सदी के महानायक कहलाए जाते हैं ये और हर एक शक्स इनकी बहतरीन आक्टिंग का दिवाना है यकीन नहीं हर एक शक्स जो है अमिता बच्चन की आक्टिंग को अब भी मिस करता है और जब भी वो फिल्मों में आते हैं तब हर किसी का दिल वो जीत लेते हैं मगर अब लग रहा है कि उम्र 76 हो जाने के बाद शायद अब अमिता आप को फिल्मों से ब्रेक ले लेना चाहिए नमस्कार आप सभी देख रहे हैं एक साइन न्यूज और मैं हूं आपके साथ नैंसी हम यहाँ पर जिकर कर रहे हैं सदी के महानायक पॉलेवड इंडस्ट्री के बिग भी अमिता बच्चन को लेका अमिता बच्चन अपनी काबलियत को अब नहीं साबित करेंगे क्योंकि जब उन्हें अपनी काबलियत को साबित करना था तब उन्होंने साबित भी किया और सदी के महानायक भी बने अमिता बच्चन का सम्मान इस देश का हर एक व्यक लखनव से यह तस्वीर सामने आई हैं एक डिनर यहां पर रखा गया है जहां पर आयुश्मान खुराना ने इस तस्वीर को सांजा किया है आप यहां पर इस तस्वीर को जब गौर से देख रहे होंगे तब यकीन आपको हैरानी हो रही होगी अमिताब बच्चन को देख कर ये बदला बदला सांदास चहरे पर साफ तौर पर अमिताब के जो बढ़ती उम्र के असर हैं वो देखे जा रहे हैं और आपको ये भी बता दें कि अमिताब बच्चन जो हैं कहीं ना कहीं उनको एक ऐसी गंबीर बिमारी भी है जिसके चलते जो है ठकस अफ इंदुस्तान के दौरान भी उनकी तभ्यत खराब हो गई थी और उसके बाद भी देखा गया था कि अमिताब ने अपनी फिल्म को ना मकर उसके बावजूद भी आप लगातार काम कर रहे हैं तस्वीर हम लगातार कंटीनियू आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से अमिताब बच्चन यहाँ पर सफेद दाड़ी में देखे जा रहे हैं उन्होंने यहाँ पर वाइट शॉल भी उड़ा हुआ है यानि कि आ अच्की जनरेशन को बनाने वाले शक्स अमिताब बच्चन है उम्र इतनी हो गई जब जो आक्टर हैं काम नहीं करते हैं मगर अमिताब है कि उन्हें हर दिन कुछ नया करना है अमिताब बच्चन की है कियारल में भी जाकर हुआ वह शूटिंग की है जहां पर वह अगर लै और कहीं न कहीं गंभीर बीमारी तक त सबस्चत यो तो गर्मियों में भी शॉल को ओड़े हुए देखे जाते हैं यानि कि शरीर जो है वो कहीं न कहीं अब काफी जादा ही ढल रहा है जिसको लेकर जो है आप उन्हें जादा ठंड लगते हैं कि एक ऐसी गंबीर बिमारी जो आज तक ठीक नहीं हो पाई और उसके बावजू से सन्यास ले लेना चाहिए बॉलिवर्ड इंडस्ट्री को आप टाटा बाई बाई कह देना चाहिए यार देखने वाली बात तो यही होगी कि क्या मिता बचन अब भी और आगे भी फिल्मों में काम करते रहेंगे और अपने हेल्थ के साथ ये जो खत्रा है उसे मोर फिलाल आज की इस प्रोक्राम में बस इतना ही पर हाँ आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें